हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel sociology with SANGEETA में मैं SANGEETA स्वागत करती हूं। इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं। आपको सुबह के आठ बजे जो क्लासेस मिलती हैं उसमें हम लोग कवर करते हैं झारखंड सहायक आचार्य, बिहार स्टेट और बीपीएससी के SOCIOLOGY के सिलेबस को। रात के आठ बजे हम लोग कवर कर रहे हैं jharkhand lady supervisor, Jharkhand CDPO के सिलेबस को। उसके अकॉर्डिंग ही क्लास को मैनेज किया गया है। झारखंड में एक और जो टीचर की वैकेंसी आने वाली है वो है झारखंड जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबिलिटी टेस्ट है जेट, उसका भी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से करवाया जाएगा, जिसमें SOCIOLOGY का जो सिलेबस है उसको आपको कवर करवाया जाएगा। आज का जो वीडियो है, आज का जो क्लास है, इसके कमेंट में आप लोग मुझे ज़रूर बताइए कि क्या आप लोग Jharkhand assistant professor eligibility test की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, उसके क्लासेस क्या मैं स्टार्ट करूं। अगर आप लोगों का कमेंट आता है, आप लोग चाहते हैं क्लास को लेना, तो मैं क्लास जो है वो दोपहर के तीन बजे स्टार्ट करूंगी कल से, तो वो क्लास आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये सब क्लासेस चल रही हैं, एक दिन थ्योरी और एक दिन उससे रिलेटेड हम लोग एमसीक्यू को कवर कर रहे हैं, उसी प्रकार से उसको भी कवर करवाया जाएगा। क्योंकि जो जेट का सिलेबस है SOCIOLOGY का वो बहुत ज़्यादा वास्ट है, क्योंकि उसमें आपको नेट के सिलेबस को पूरा पूरी दे दिया गया है। तो पेपर वन भी नेट का सिलेबस है और पेपर टू भी जो SOCIOLOGY का सिलेबस है उसको पढ़ना होगा। तो आपके जो कॉन्टेक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा होने चाहिए, कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर होना चाहिए, मटेरियल्स आपका वास्ट रहेगा। तो अगर आप लोग चाहते हैं क्लास को स्टार्ट करना, और जो भी स्टूडेंट्स पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, चाहे वो बिहार स्टेट, बीपीएससी, झारखंड सहायक आचार्य, झारखंड जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसका, jharkhand lady supervisor या jharkhand CDPO के SOCIOLOGY के सिलेबस को, मेन मैं यहाँ पे आपको SOCIOLOGY के बारे में ही बता रही हूँ, SOCIOLOGY के सिलेबस को, SOCIOLOGY के नोट्स को, सिलेबस अकॉर्डिंग नोट्स को परचेस करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है आप लोग उसको जाकर जरूर एक बार फॉलो करिए, या फिर जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है आप मुझसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके नोट्स को परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को अच्छी कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते थे, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन देना भी जरूरी था। आज का जो हमारा टॉपिक है वो UNIT-23 का, क्योंकि रात में हम लोग jharkhand lady supervisor और jharkhand CDPO के सिलेबस को कवर कर रहे हैं। अब देखिए मैं दोनों क्लासेस को ही आप लोग को लेकर चल रही हूँ कि किस प्रकार से करना है। आपको LADY SUPERVISOR में तो एमसीक्यू फॉर्मेट में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन जो सीडीपीओ का एग्जाम है उसमें आपको कैसे लिखना है उसको भी मैं साथ ही साथ बताते जा रही हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है भारत में संरचनात्मक परिवर्तन। इसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे परंपरा, आधुनिकता, औद्योगिकरण और नगरीकरण के संदर्भ में। ठीक है, मैं आप लोगों को बताते जाऊंगी, कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करते जाऊंगी, आप लोग उसको नोट डाउन करिए, या फिर जो स्टूडेंट पेड ग्रुप से जुड़े हैं या जुड़ना चाहते हैं उनको मैं नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में सेंड कर दूंगी। तो देखिए, भारत में हम लोग क्या कर रहे हैं, संरचनात्मक परिवर्तन, यानी भारत का जो संरचना है, भारत का जो बनावट है, उसमें परिवर्तन की बात। तो सबसे पहला आ जाता है परंपरा। परंपरा को हम लोग इंग्लिश में जानते हैं किस रूप में, तो ट्रेडिशन के रूप में, ट्रेडिशन बोला जाता है। यहाँ पे अगर परिभाषा देखी जाए तो डीपी मुखर्जी यानी ध्रुजटी प्रसाद मुखर्जी ने बताते हैं कि परंपराओं में निरंतरता का गुण निहित होता है, अर्थात एक पीढ़ी से जब दूसरी पीढ़ी में जो गुण होते हैं, जो परंपराएं होती हैं वो हस्तांतरित होती हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, परंपरा कहा जाता है। ये कौन बताते हैं, तो डीपी मुखर्जी। एडवर्ड सिल्स बताते हैं कि परंपरा समाज द्वारा पुराने मानदंडों के प्रति स्वीकृत अथवा स्वीकार की जाने वाले रीति रिवाज या व्यवहार है जो समाज द्वारा मान्य है। ठीक है, ये कौन बताते हैं, मिल्स बताते हैं। और देखिए, ये मैं जो जो भी बता रही हूँ ये आपका मेन इसका जो है वो है एनसीईआरटी। मैं बार बार बोल रही हूँ कि आपका जो क्वेश्चन का जो एक क्या बोलते पैटर्न रहेगा, एक उसकी जो सिलेबस का क्वेश्चन का जो एक क्वांटिटी रहेगा वो आपका एनसीईआरटी बेस्ड रहेगा। इससे अधिक आपको सीडीपीओ के एग्जाम में, आपको जो होता है lady supervisor के एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। तो एनसीईआरटी को मैं फॉलो करते ही आप लोगों को ये सारा बता रही हूँ टॉपिक। तो डीपी मुखर्जी की पुस्तक का नाम क्या था, डाइवर्सिटीज़। इसमें उन्होंने अपने लेख में, उनका एक लेख था Indian tradition and social change, इसमें उन्होंने किसके संदर्भ में बात की थी, तो परंपरा के संदर्भ में बात की थी। और बात करते हुए लिखते हैं कि परंपरा क्या होता है, तो परंपरा होता है हस्तांतरण करना, कोई भी कीमती वस्तु को सुरक्षित रखना और उत्तराधिकारी व इतिहास, मतलब एक जगह से जब दूसरी जगह के हमारे रीति रिवाज, हमारे धार्मिक प्रथाएं जब हस्तांतरित हो रही हैं तो वो क्या कहलाता है, परंपरा कहलाता है। ठीक है, तो परंपरा की अगर हम लोग विशेषता देखें तो परंपरा में हस्तांतरण की प्रक्रिया पाई जाती है, गतिशीलता होता है, इसमें निरंतरता होती रहती है, क्योंकि हम जो कुछ भी सीखे हैं वो हम किससे सीखे हैं, हमारा जो आचार व्यवहार है, ठीक है, दूसरों के साथ जो हम समाजीकरण कर रहे हैं, ये हम अपने पूर्वज से सीखते आए हैं और हम अपने आने वाले पीढ़ी को भी वही चीज़ क्या कर रहे हैं, ट्रांसफ़र कर रहे हैं, हस्तांतरित कर रहे हैं। तो ये तो परंपरा जो ये निरंतरता इसमें विद्यमान है, ये एक जगह से दूसरी जगह, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, एक समाज से दूसरे समाज में क्या होती जा रही है, हस्तांतरित होती जा रही है। ठीक, तो इसमें इसका विशेषता है। तो जब अगर आपको क्वेश्चन देगा, मान लीजिए आप सीडीपीओ का एग्जाम दे रहे हो, उसमें आपको परंपरा के संदर्भ में लिखा, तो आप उसमें लिखिएगा कि परंपरा की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। क्या विशेषताएं हैं, तो इस प्रकार से आप टॉपिक दिए, थोड़ा उसको डील कर दिए, तो इस प्रकार से होना चाहिए। और एक और बात मैं आप लोगों को बताने में पहले भी क्लास में बताई हूँ, जो सीडीपीओ की तैयारी कर रहे हैं जो भी स्टूडेंट्स, ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आप जो सोच रहे हैं कि आपने ग्रेजुएशन दे दिया है, आपने एमए दे दिया है, उसी प्रकार से हम आंसर राइटिंग कर देंगे तो आपको नंबर मिल जाएगा, वैसा नहीं है। हमेशा ये ध्यान में रखिएगा कि सीडीपीओ का एग्ज़ाम आपको कौन कंडक्ट करा रहा है, तो जेपीएससी, जो कि आप ऑफिसर ग्रेड के पढ़ने वाले हो, ठीक है। ऑफिसर ग्रेड का ये वैकेंसी है, तो उसमें आप अपना जो मटेरियल है और उसी प्रकार से देखिए दीजिएगा, और कोशिश कीजिएगा कि जितना भी करंट डाटा हो उसमें एड ऑन आप करते जाए, और जो कुछ भी एक्स्ट्रा रहेगा मैं आपको बताते जाऊंगी टाइम टू टाइम। ये तो हो गया परंपरा। नेक्स्ट है आधुनिकता। आधुनिकता यानी मॉडर्निटी। हम लोग क्या जानते हैं आधुनिकता को? मॉडर्निटी के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें सिंधी बताते हैं कि जो आधुनिकता है यह तार्किक, वैज्ञानिकता तथा आर्थिक संरचना में विशिष्टता जो होती है उसी को क्या बोला जाता है, आधुनिकता बोली जाती है। यानी आधुनिक परंपराओं से परे आधुनिक समाज की जो संरचना का मार्ग प्रशस्त होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, आधुनिकता कहते हैं। आधुनिक आधुनिकता मतलब हो गया कि हमारे सोचने समझने का तार्किक वैज्ञानिक दृष्टिकोण होगा। इसमें हमारा जो हम लोग जो चीज़ भी हमारे जैसे धर्म ही हुआ तो धर्म से ऊपर जाके हम कोई चीज़ को सोच रहे हैं। यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि योगेंद्र सिंह ने इसके लक्षण बताते हुए बताए हैं कि इसके चार लक्षण वो बताते हैं आधुनिकता का। क्या क्या? व्यक्तिवादिता, समानता, परिवर्तन के प्रति आस्था और धर्म निरपेक्षता। इसको क्या बताते हैं? आधुनिकता का लक्षण बताते हैं। कौन बताते हैं? योगेंद्र सिंह। ये आपका एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है औद्योगिकरण। क्या? औद्योगिकरण। औद्योगिकरण जो है वो 1760 में ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति का सूत्रपात हुआ था, जिसमें मशीनों के द्वारा उत्पादन किया जा रहा था। किसके द्वारा उत्पादन हो रहा था? ये एक आर्थिक प्रक्रिया के अंतर्गत आती है जिसमें कि उत्पादन किससे हो रहा था? मशीनों के द्वारा। तो हम कह सकते हैं कि औद्योगिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वस्तुओं का उत्पादन हस्त उपकरण, मतलब हाथ से जो लोग काम कर रहे हैं उसके स्थान पर निर्जीव व्यक्ति द्वारा, यानी कि जो मशीन होते हैं उनके माध्यम से, हम कारखानों के माध्यम से, संचार के माध्यम, यातायात के माध्यम से कोई भी चीज़ को कर रहे हैं। मान लीजिए हम लोग जैसे खेती ही कर रहे हैं तो खेती में क्या होता था कि जो हल चलाकर खेती की जा रही है उसके स्थान पर आपका मशीन आ जा रहा है, ट्रैक्टर आ जा रहा है, ठीक है। बीज बुआई के लिए लोग जो बीज बोते थे उसके स्थान पर मशीन आ गया, मशीन में आप धान वो ऑटोमेटिक लग जा रहा है। तो इस प्रकार का जो निर्जीव यानी मशीनों के माध्यम से किया जा रहा है तो उसको क्या कहा जा रहा है, औद्योगिकरण कहा जा रहा है, ठीक है। औद्योगिकरण का भारतीय समाज पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। पावर लूम और मशीन निर्मित कपड़े जो कम कीमत पर हो मिल रहे हैं, जिससे जो भारत की जो लघु उद्योग थे, जो प्राचीन जो परंपरा थी वो नष्ट होती जा रही है। औद्योगिकरण की बात करें तो आपको ढाका मिलेगा, मुर्शिदाबाद मिलेगा, मछलीपट्टनम मिलेगा, ठीक है। ये सब जगह पे आपको औद्योगिकरण बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। रेलवे का विस्तार हुआ है, लोग गाँवों को छोड़ के शहरों की ओर चले जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनको रोज़गार चाहिए तो रोज़गार के लिए वो शहर की ओर पलायन कर रहे हैं। और हम बात करें औद्योगिकरण के भारत में के अंतर्गत कौन-कौन से परिणाम हुए, क्योंकि जब औद्योगिकरण आता है तो उत्पादन का व्यापारीकरण हुआ है। जो भी उत्पादन व्यक्ति पहले क्या करता था, कृषि भी करता था तो अपने जीवन निर्वाह के लिए करता था कि उसका जीवन किस प्रकार से निर्वाह, क्योंकि उसके पास वैसे साधन नहीं थे, उस प्रकार से उन्नत बीज, उन्नत किस्म के खाद मौजूद नहीं थे। लेकिन औद्योगिकरण के फलस्वरूप उनके पास सब कुछ अच्छा आने लगा, जिससे उनका जो उत्पादन था, जो वो फसल उत्पादित करते थे उसका व्यापारीकरण होने लगा। मशीनी उत्पादन की प्रधानता होने लगी, लोग मशीनों के ऊपर ज़्यादा निर्भर रहने लगे, क्योंकि एक तो समय कम लगता था और जो उत्पादन भी होता था वो संख्या में अधिक होता था, ठीक है। तो बेरोजगारी भी इससे उत्पन्न हुआ। शहरीकरण में वृद्धि हुई, लोग आप गाँव को छोड़कर शहरों की ओर पलायन करने लगे क्योंकि उनको अपना जीवन निर्वाह और अच्छा करना था। शिक्षा का प्रसार हुआ, शिक्षित हुए लोग, शिक्षित होंगे तभी तो वो मशीनों को ठीक ढंग से चलाएंगे। जो सरकार के द्वारा नियम है, नीति रिवाज जो उनका चल रहा है, जो कानून है, जो उनके लिए नए नए कानून बनाए जा रहे हैं, उनको जानकारी हासिल होगी। लोकतंत्र का विकास हुआ। तकनीकी और विज्ञान के क्षेत्र में भी बहुत ज़्यादा हमें वृद्धि देने को मिला। लोग अभी चांद और कहाँ कहाँ चले जा रहे हैं, ये सब किसके माध्यम से, तो तकनीकी के माध्यम से ही हो रहे हैं, शिक्षा में वृद्धि के माध्यम से। और खेतों में क्या हो रहा है, श्रमिकों का जो निर्भरता था कि खेती करने के लिए श्रमिक के ऊपर निर्भर रहना पड़ता था, उसमें भी कमी आई। क्यों कमी आई कि अब लोग किस पर डिपेंडेड हो गए, मशीनों के ऊपर डिपेंड हो गए, मशीनों के माध्यम से खेती करने लगे। तो ये था औद्योगिकरण। I hope आप लोग इसको अच्छे प्रकार से डील करके लिख सकिएगा। नेक्स्ट है शहरीकरण। शहरीकरण क्या होता है कि जब आपका ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग होते हैं वो कहाँ जा रहे हैं, शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं और शहरी जनसंख्या में वृद्धि हो रही है, ठीक है। वो शहरों का जो नगरों का जो जीवन शैली उसको अपना रहे हैं, तो उसको वैसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, शहरीकरण किया कहा जाता है। इसमें मेनली क्या होता है, जो व्यवसाय होता है वो औद्योगिक व्यवसाय होता है, ठीक है। नए नए उद्योगों के ऊपर वे निर्भर हो जाते हैं। और इसकी अगर हम विशेषताओं की बात करें शहरीकरण के, तो श्रम विभाजन तथा श्रम विशिष्टीकरण हमें देखने को मिलता है कि जो व्यक्ति जैसा दक्ष होगा, जिस कार्य में दक्ष होगा उसको उस हिसाब से काम मिलता है, उस हिसाब से उसको पारिश्रमिक मिलती है, तो समाज में भी उसका जो स्थान होगा वो उसी प्रकार से होगा। इसके कारण हमें स्तरीकरण की जो प्रक्रिया है वो देखने को मिलती है। मशीनों से उत्पादन हो रहा है, ठीक है। द्वितीयक समूह में वृद्धि हो रही है, क्योंकि प्राथमिक समूह में क्या होता है वो आपको मेनली कहाँ पे दिखेगा, ग्रामीण क्षेत्रों में। लेकिन लोग कहाँ जा रहे हैं, शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं, तो वो सिर्फ अपना काम कर रहे हैं, उनको जीवन निर्वाह करना है, लोगों से कोई मेल जोल नहीं, किसी प्रकार का समाजीकरण नहीं, जिसके कारण द्वितीयक समूह में वृद्धि हुई है। जो जीवन भी है वो किस प्रकार का जीवन हो जा रहा है, मशीनी जीवन। सुबह उठो, अपना घर का काम करो, काम पे जाओ, आओ रात को सो जाओ। तो इस प्रकार से किसी के साथ जो बैठ के, किसी के साथ तो समाज में जो होता है चलता है वो सब चीज़। जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में अगर कोई शादी भी है तो चार दिन से शादी का सब उत्सव मना रहे हैं, फंक्शन कर रहे हैं, गीत गा रहे हैं, ये चीज़ें आपको शहरों में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ प्रदूषण और शारीरिक समस्याएं भी हमें देखने को मिल रही हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा मशीनों का वहाँ पे चलन हो गया है कि उसके द्वारा जो दूषित जो वायु निकल रही है, दूषित गैस निकल रही है, जो कि हमारा किसको प्रभाव कर रहा है, हमारे शरीर के ऊपर प्रभाव कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इसका क्या, शहरीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है, तो जो जातिगत जो उद्योग होते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र में मेनली हमको जातिगत व्यवसाय देखने को मिलते हैं, उसमें परिवर्तन आए हैं। अर्थव्यवस्था में हमें कमी देखने को मिली है, ठीक है। ग्रामीण शहरी जो संबंधता है उसमें भी हमें चेंज देखने को मिला है। मेनली महिला सशक्तिकरण आई है, ठीक है, महिलाओं को शिक्षित किया जा रहा है और आधुनिक तथा अंग्रेजी शिक्षा का बहुत ज़्यादा प्रभाव हमें शहरीकरण के अंतर्गत भी देखने को मिलता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो शहरीकरण के अंतर्गत आई है। तो I hope आप लोगों को ये परंपरा, आधुनिकता, औद्योगिकरण और नगरीकरण या शहरीकरण जो है ये आपको अच्छे प्रकार से समझ में आ गई होगी। इसी प्रकार से आप लोग चैनल के साथ बने रहिए। आप सभी का मेरे चैनल बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।